हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे दो ऐसे शानदार स्टॉक के बारे में जो आप सभी के रडार पर होने चाहिए। और दोस्तों, इनके अंदर आने वाला समय काफ़ी यहाँ पर आप सभी को ब्राइट भी देखने को मिलेगा और ये रिटर्न भी कमा कर देने की पूरी तैयारी कर रहे हैं। तो क्या हो रहा है Birlasoft and happiest mind के अंदर, वो यहाँ पर हम स्टेप बाय स्टेप अंडरस्टैंडिंग करेंगे और इन स्टॉक को सेलेक्ट क्यों किया गया है वो भी यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। देखिए दोस्तों, आपने अब तक जैसे देखा होगा कि रेलवे सेक्टर ने बढ़िया रिटर्न कमा कर दिए, उसके बाद में हमने इंफ्रास्ट्रक्चर देखा, वो भी यहाँ पर ग्रोथ में था पूरा सेक्टर ही। जैसे कि आप सभी को ये याद रखना है कि स्टॉक मार्केट या सेक्टर वाइज की बात करें तो सेक्टर पूरा झुंड में चलता है। डिफेंस से रिलेटेड जो स्टॉक थे वो झुंड में चल रहे थे, सोलार के वो भी अच्छा खासा रन हो चुके हैं और वो भी रन हो रहे हैं। अभी बारी जो नंबर हम कहेंगे वो अभी IT sector का मार्केट एक्सपेक्ट कर रहा है कि इस सेक्टर से अच्छा खासा अभी यहाँ पर इम्प्रूवमेंट की उम्मीद है। तो इसीलिए मैं यहाँ पर आपको अभी जो अपडेट्स है कुछ अलग-अलग वो कवर कर कर बताऊंगा अभी, और कुछ इनके जो क्वार्टर के रिजल्ट है अभी फ़िलहाल आने वाले उसके कोई यहाँ पर डेट सामने आए हैं क्या हैप्पीएस्ट माइंड और दोस्तों बिरला सॉफ्ट के, वो भी यहाँ पर हम इस वीडियो में कवर करेंगे। वीडियो प्रॉपर तरीके से अंडरस्टैंडिंग करना, कोई क्वेश्चन क्वेरीज हो तो ज़रूर पूछना, और वीडियो अच्छा लगे तो Kamai Ka Adda इस यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब भी करना। यहाँ पर दोस्तों जैसे कि IT sector की बात निकले और उसमें टीसीएस का नाम ना हो ये हो ही नहीं सकता, क्योंकि ये पूरे जो IT sector की लीडिंग और नंबर वन कंपनी है इंडिया के अंदर और ग्लोबल लेवल पर भी बड़ा दमखम इसका है। तो इस स्टॉक में आज छः से सात परसेंट की तेज़ी एट वन टाइम। देखिए आप सभी को लगेगा कि सर छः सात परसेंट क्या है, बट कमाल यहाँ पर देखने को मिलता है ढाई सौ रुपये पर शेयर पर। अभी देखिए जो लोगों के पास लाखों या हज़ारों शेयर है उनको कितना फ़ायदा होता है वो आपको यहाँ से समझ में आएगा। तो क्वांटिटी एंड क्वालिटी मस्ट यहाँ पर आपको यहाँ पर जो इन्वेस्ट करते वक्त सोचना पड़ेगा। तो टीसीएस में तेज़ी आई है तो उसके पीछे रीज़न है दोस्तों कि अभी इस सेक्टर में एक उभरता हुआ अभी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाए, क्योंकि इसके रिजल्ट भी आकर जा चुके हैं और मैनेजमेंट ने भी कहा कि अभी के रिजल्ट तो थोड़े यहाँ पर ठीक ठाक रहे, उतने ज़्यादा इम्प्रेसिव नहीं, बट कंपनी ऑन ग्रोथ पाथ पर चल रही है, यानी कंपनी और बड़े यहाँ पर लेवल पर ग्रोथ लेकर आने वाली है, ये मैनेजमेंट कह रहा है। तो नेक्स्ट अगर यहाँ पर हम बात करें इन्फोसिस की, जैसे मैंने बताया कि स्टॉक मार्केट चलता है झुंड में, तो आईटी स्टॉक सभी आज तेज़ी में इसलिए देखने को मिल रहे हैं। आप इन्फोसिस को देख सकते हैं, इस स्टॉक में भी आज तीन साढ़े तीन परसेंट की तेज़ी है। पिछले यहाँ पर इस स्टॉक ने एक महीने में चौदह परसेंट कमा कर दिया। चौदह परसेंट एक लाख के ऊपर आप देख लीजिए चौदह हज़ार रुपये हो जाता है, और वो भी दोस्तों बहुत ही कम समय में, बारह जून से लेकर अब तक। तो ये जो आईटी स्टॉक है उनको हम पहले भी बार-बार कवर करते आए और अभी मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जो इन्फोसिस का शेयर है, ये देखिए कमाल का बॉक्स यहाँ पर क्रिएट कर कर आप देख सकते हैं कि इसे तोड़कर ये स्टॉक आगे बढ़ने की कोशिश ज़रूर करेगा, जो दो हज़ार चौबीस में फरवरी महीने का लेवल था, तो इसे तो ब्रेक ये कंपनी करने की तैयारी तो रखेगी ही। अब दोस्तों ये तो बात हो गई कि इन्फोसिस, टीसीएस से आईटी स्टॉक भाग रहे इसलिए है क्योंकि इनका आने वाला समय अच्छा रहने वाला है, इसलिए इन्वेस्टर अभी इधर टर्न हो चुके हैं। अब दोस्तों जैसे कि हम बात करें अगर हैप्पीएस्ट माइंड की, तो ये भी कंपनी आईटी कंपनी है, इसका भी जो मेजर रेवेन्यू आता है वो फॉरेन से आता है, उसीलिए इस स्टॉक में भी अभी धीरे-धीरे हमें इम्प्रूवमेंट दिखाई दे रही है। देखिए दोस्तों ऐसा नहीं कि ये फटाफट आपके पैसे डबल कर देंगे एक दो दिन में, ये टाइम लेंगे, बट आउटपुट कमा कर देने की क्षमता इनके अंदर है। इस स्टॉक ने भी बहुत ज़्यादा समय लिया है मार्केट से, तो हैप्पीएस्ट माइंड को भी आप यहाँ पर स्टडी कीजिए। इस कंपनी में भी पोटेंशियल भर भर कर दिखाई देता है। एंड बिरला सॉफ्ट की बात करें तो बिरला सॉफ्ट अल्सो कंपनी अच्छे लेवल पर ये चल रहा है। कंपनी का बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है दोस्तों। जब इसमें करेक्शन बड़ा आया था तब भी मैंने डिस्कस किया था कि इस स्टॉक की एक खासियत है, जब भी गिरता है तो ज़बरदस्त गिरता है और जब भी वहाँ से उठता है तो उतना ही तेज़ी से 300-400 परसेंट देकर जाता है। और आप देखिए birlasoft का शेयर 600-700 से गिरकर 250 के नज़दीक आया और वहाँ से उठकर आज 750 पर चल रहा है। तो इसमें पोटेंशियल है और आगे भी रहेगा। अब दोस्तों ये जो दो स्टॉक है इसको स्टडी क्यों करना चाहिए, क्योंकि इनके अंदर अभी बहुत बढ़िया करेक्शन अभी फ़िलहाल तो अवेलेबल है। अभी हैप्पीएस्ट माइंड की बात करें तो इस कंपनी के शेयर होल्डिंग में हमें जो बड़े निवेशक के तौर पर एफ I S और D I S normal stake देखने को मिल रहा है। प्रमोटर का भी 50% और बाकी का पब्लिक के पास है। एंड इसका जो आप यहाँ पर हैप्पीएस्ट माइंड का रेवेन्यू का सोर्स अगर देखेंगे तो फॉरेन कंट्रीज से ही आपको ज़्यादा देखने को मिलेगा। ये हैप्पीएस्ट माइंड कंपनी आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अदर बहुत से IT services, security service, product engineering, web technology, management से रिलेटेड इंफ्रास्ट्रक्चर, सिक्योरिटी, डिजिटल सब कुछ काम यहाँ पर ये कंपनी करती है। और इसका अगर आप यहाँ पर रेवेन्यू का सोर्स देखेंगे तो 70%, कितना 70% रेवेन्यू हैप्पीएस्ट माइंड का अदर कंट्रीज से आता है। तो इसी का ही इम्पैक्ट इस स्टॉक के रिजल्ट पर हमें दिखाई दिया बोलकर ही दोस्तों हैप्पीएस्ट माइंड का शेयर अभी यहाँ पर इस लेवल पर चल रहा है 800 के करीब। तो इसको आप स्टडी कीजिए, पोटेंशियल ज़रूर है। एंड नेक्स्ट स्टॉक है, जैसे कि यहाँ पर हम बात करें बिरला सॉफ्ट, तो इसका जून क्वार्टर का शेयर होल्डिंग अपडेट होकर आया है। प्रमोटर के पास अभी भी 40% है। उसके बाद में देखिए F I S, F I S के पास दोस्तों 18% का स्टेक है। डी I S के पास बढ़ चुका है वो स्टेक 18 से अभी वो डी I S 21% की तरफ आ गए और पब्लिक का स्टेक 16 से अभी 19% पर आ गया है। तो इस कंपनी में भी बहुत दमखम है दोस्तों बिरला सॉफ्ट के अंदर भी, और ये भी कंपनी आईटी सर्विसेज में बहुत अलग तरीके से और हो सके उतना ग्रोथेबल यहाँ पर जो सर्विसेज प्रोवाइड करती है। एंड इसका भी रेवेन्यू आपको देखने को मिलेगा कि यूएसए से कितना आता है 85% और यूके एंड यूरोप से 9% एंड अदर कंट्रीज से। तो इस तरीके से इनका रेवेन्यू आता है। एंड दोस्तों ये दोनों भी कंपनीज में खासियत क्या है, तो ये एक्वाइजिशन ज़्यादा कर रहे हैं। आप यहाँ पर लगातार इनकी न्यूज़ पढ़ेंगे या देखेंगे तो आपको कोई ना कोई न्यूज़ ऐसी देखने को मिली जाएगी, इन्होंने एक्वाइजिशन किया, कहाँ पर फंड रेज किया, ऐसी चीज़ें इनके अंदर आपको देखने को मिल जाती है। तो थैंक यू सो मच दोस्तों, आई होप आप समझ रहे हैं कि क्या-क्या एक्सपेक्टेशन आप रख सकते हैं। और जो रिज़ल्ट की बात हो रही थी तो इनके रिज़ल्ट के डेट अभी फाइनल कोई आया नहीं, आने के बाद में मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। Thank you.